Hey guys, it's Divyansh and welcome back to another episode of Football Daily. और आज के एपिसोड में भाई हम पिछले कुछ दिनों का यहाँ पर रिवाइज करने वाले हैं। यस, कंसिस्टेंसी कई चादर मोड़ाने, लेकिन हम यहाँ पर वापसी करेंगे, कम बैक करेंगे, जस्ट लाइक igor stimac। लेकिन आज की एपिसोड की अगर पहली अपडेट की बात करें तो वो स्वदेशी ही है, यानी कि अपने ही गिरेबान में झांक लेते हैं। अब देखो, ये तो कंफर्म है कि यहाँ पर इंडिया जो छह मैचेस में विनलेस है भाई, igor stimac के अंडर जो लगा पड़ा था कि फिलोसफी आ रही है, एक यहाँ पर लूका मॉड्रिच टाइप यहाँ पर हमको गेम देखने को मिल रहा है, वो तो है नहीं, वो तो उसका हिसाब तो लग नहीं रहा मेरे को। लेकिन यहाँ पर अफगानिस्तान से हारना, ये उसी तरीके की बात है जैसे 2015 में हम हार गए थे, जैसे हम 2005 में पाकिस्तान से हार गए थे, और आज एक बार फिर से 2024 में टीम इंडिया जब अफगानिस्तान से हारी तो कहीं ना कहीं लग गया कि जो डेवलपमेंट है वो इधर नहीं, वो इधर है। विजन 2047 नहीं, विजन दो लाख सैंतालीस लगना पड़ेगा। लेकिन ऐसे में जहां पर इंडियन फुटबॉल फैंस इस चीज का डिमांड कर रहे हैं कि भाई जब आपके पास अभी भी मौका है और आपको पता है कि आपका एग्जिस्टिंग सेटअप काम नहीं कर रहा, तो ऐसे में यहाँ पर आपको igor stimac को सैक करके एक ऐसा मैनेजर लेके आना पड़ेगा करंटली। क्योंकि अगर हम बात करें आईएसएल की या फिर अगर हम इंडियन फुटबॉल इकोसिस्टम की बात करें तो उसमें भी कुछ ऐसे कोचेज हैं जो कि बहुत बड़ा बड़ा काम कर सकते हैं इस इंडियन टीम के साथ। लेकिन ऐसे में यहाँ पर टेलीग्राफ को इंडियन फुटबॉल एसोसिएशन के ही एक बंदे ने यह बताया कि अगर igor stimac को इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सैक कर दिया तो लिटरली हमारे कच्छे उतर जाएंगे। उन्होंने यहाँ पर यह बताया कि 25 लाख की सैलरी जो पर मंथ बंदा ले रहा है, अगर उसको यहाँ पर सैक कर दिया तो उसका जो बाकी का कॉन्ट्रैक्ट है उसका पे भी हमको अभी करना पड़ेगा, जो कि लगभग मिलता है यहाँ पर 6 करोड़ रुपए। ऐसे में यहाँ पर वो ये भी बताते हैं कि igor stimac अगर क्विट करेंगे तो उनको ये पैसा देना नहीं पड़ेगा। लेकिन ये तो तुमको ही पता और ये हमको ही पता है। igor stimac जिस तरीके से यहाँ पर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि अभी भी सब ठीक है, सब बढ़िया है, ये वो है, अफगानिस्तान के मैच में हारने के बाद वो कह रहा था कि हार और ड्रॉ दोनों बराबर था तो कोई इतनी कोई दिक्कत की बात नहीं है। समझ रहे हो तुम, अफगानिस्तान से हारने के बाद वो हार और ड्रॉ को बराबर बता रहा था। ऐसे में ये तो पक्का लगता है कि वो क्विट तो नहीं करेगा। खैर, इसी के साथ अगर बात करें यहाँ पर नेमार जूनियर से, देखो जब से जॉन लेपोर्ता यहाँ पर प्रेसिडेंट बना है बार्सिलोना का, जब से लियोनेल messi बारसा को छोड़ के गया है, एक मार्की सुपरस्टार साइनिंग की बात तो है। ऐसे में यहाँ पर लेवांडोव्स्की को साइन करने के बाद जो अगला नाम निकल के आता है वो कोई और नहीं बल्कि नेमार जूनियर ही है। लेकिन नेमार जूनियर बारसा जाने की जगह वो चला गया यहाँ पर अल हिलाल में। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि नेमार और बार्सिलोना के बीच में जो टूटी फूटी होता रहता है इसका कोई एंड है। हाल ही में यहाँ पर बार्सिलोना के एक रेडियो स्टेशन ने इसको कंफर्म किया कि यहाँ पर जो नेमार की क्लोज सोर्सेज हैं वहां से ये पता चला है कि भैया नेमार का अभी भी मन है यहाँ पर बार्सिलोना के लिए खेलने के लिए। इसी के साथ यहाँ पर अगर हम एक और कैटलन मीडिया की बात करें तो उन्होंने भी इस सोर्स को रीअफर्म और कंफर्म किया है कि यस, यहाँ पर नेमार के जो अगर क्लोज सोर्सेस की बात करें तो वो बार्सिलोना में खेलने के लिए काफी ज्यादा इंटरेस्टेड है। अब यहाँ पर फैब्रिजियो रोमानो ने यहाँ पर इस चीज को लेकर पूरी तरीके से क्लैरिफाई किया है। उन्होंने कहा है कि नेमार और बार्सिलोना के बीच में अभी कोई भी डिस्कशन, नेगोशिएशन कुछ भी नहीं है, तिनका नहीं है, शोले की आग नहीं भड़की है। लेकिन उन्होंने यहाँ पर इस चीज को भी मेक श्योर करके कहा है कि ये जो मैं बात बता रहा हूं वो इस समर की है, यानी कि समर 2024 की।
और जो बाकी की मीडिया है वो बात करते हैं यहाँ पर समर 2025 की, जब उसका अल हिलाल का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर खत्म हो जाएगा। देखो लॉजिकली सेंस बनाता है, लेकिन क्या यहाँ पर नेमार को बार्सिलोना वापस जाना चाहिए? I don't think so. देखो पहली चीज तो ये है कि नेमार उस पॉइंट ऑफ टाइम तक यहाँ पर ऑब्वियसली अपनी पीक और इंजरी प्रोन और फिर उसकी सैलरी, ये सब अगर आप अक्यूमुलेट करोगे तो बार्सिलोना उस पोजीशन में होगी नहीं। इसी के साथ यहाँ पर यह भी है कि नेमार को अगर आप साइन करोगे तो पर्टिकुलरली आपको यहाँ पर अभी बार्सिलोना की इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें तो उन्होंने, उनको एक मार्की साइनिंग की जगह यहाँ पर एब्सोल्युटली एक स्क्वाड बिल्डिंग की जरूरत है। Which brings me to the Xavi. अब देखो जावी ने जिस तरीके से टर्न अराउंड किया है, जब से उसने अनाउंस किया है कि वो यहाँ पर आ, अगले सीजन मैनेजर नहीं रहेगा, उसके बाद से यहाँ पर जिस तरीके की बार्सिलोना की यहाँ पर परफॉर्मेंस रही है उसके चलते डेको की बात करें या फिर लेपोर्ता की बात करें, दोनों ही चाहते हैं कि जावी यहाँ पर बार्सिलोना मैनेजर बने रहे। ऐसे में यहाँ पर स्पोर्ट ने कंफर्म ऐसे में यहाँ पर स्पोर्ट ने कंफर्म किया है कि जावी बार्सिलोना का मैनेजर सिर्फ तभी बनने वाला है जब यहाँ पर उसको एक दो चीजें प्रॉपर तरीके से दी जाएंगी गारंटी के साथ। सबसे पहला तो यह है कि अभी जो सिस्टम यहाँ पर डेको के अंडर है वो जावी को अपने हाथ में चाहिए, यानी कि स्पोर्टिंग पावर और थोड़ा सा यहाँ पर अथॉरिटी जावी को भी चाहिए। दूसरी चीज की यहाँ पर उसे पिवट और एक विंगर चाहिए, नहीं तो उसके हिसाब से इस स्क्वाड के साथ अगले सीजन जाने का कोई फायदा नहीं है। और ऐसे में अभी का सिचुएशन ये है कि जावी नेक्स्ट सीजन मैनेजर नहीं बनेगा। इसी के साथ बात करते हैं अपने क्रिस्टियानो सेक्सी Ronaldo की। तो भाई हाल ही में यहाँ पर पोर्चुगल कैंप में भाई उन्होंने स्वीडन को हराया जिसमें Ronaldo नहीं खेल रहा था, फिर स्लोवेनिया से वो हार गए जिसमें क्रिस्टियानो Ronaldo खेल रहा था, और Ronaldo यहाँ पर टनल में भाई अपने गुस्से में गए जिस तरीके से जाते हैं वो, लेकिन उससे साथ ही यहाँ पर कंट्रोवर्सी उससे कुछ टाइम पहले होती है। अब हाल ही में होता क्या है कि जाओ कैंसेलो अपने एक इंटरव्यू में बोलते हैं कि देखो क्रिस्टियानो Ronaldo एक बहुत फिनोमिनल प्लेयर है, पंद्रह साल उसने messi के साथ कंपीट किया है, कोई छोटी बात नहीं है। लेकिन उन्होंने यहाँ पर यह चीज़ भी कंफर्म किया है कि क्रिस्टियानो Ronaldo पे अब नेशनल टीम डिपेंडेंट नहीं होती। उन्होंने ये भी चीज़ कहा है कि जो पीक होता है वो पच्चीस बत्तीस के आसपास का होता है, और ऐसे में क्रिस्टियानो Ronaldo डेफिनेटली अपनी पीक के आगे चला गया। इसके बाद यहाँ पर काफी कंट्रोवर्सी और सोशल मीडिया बस क्रिएट होने लगा। अब देखो मेरे को लगता है कि यहाँ पर because क्योंकि बात क्रिस्टियानो Ronaldo की हो रही थी इसलिए बात ने तूल पकड़ ली, नहीं तो बात में टेक्निकली इतना कोई खराब बात है नहीं, क्योंकि Cristiano Ronaldo being forty years old, अब उसको भी पता है कि वो यहाँ पर कहीं मोमेंट पे एक बहुत इन्फ्लुएंशियल प्लेयर होगा, लेकिन कहीं मोमेंट पे उसको स्क्वाड प्लेयर भी रहना पड़ेगा। ऐसे में यहाँ पर ठीक है, अभी पता चल रहा है कि रॉबर्टो मार्टिनेज उसके साथ एक काफी डिप्लोमेटिक रिलेशन रख रहा है और you know sweet sort sweet spot G spot type यहाँ पर रिलेशन चल रहा है। लेकिन I think जाओ कैंसेलो ने कुछ इतना बुरा कहा नहीं जितना यहाँ पर मीडिया ने उसको तूल बना के दे दिया। इसी के साथ यार बात करते हैं हम यहाँ पर रियाल मैड्रिड की। तो भाई अल्फोंसो डेविस और बायर्न के बीच में जो एग्रीमेंट है या फिर कॉन्ट्रैक्ट नेगोशिएशन चल रहे हैं वो कहीं ना कहीं अब दूर होते हुए जा रहे हैं, और ऐसे में कंफर्म होता हो गया है कि अल्फोंसो डेविस रियाल मैड्रिड ही ज्वाइन करेगा। ये डिपेंड करता है कि रियाल मैड्रिड जो पहला ऑफर देगी इस समर में वो यहाँ पर बायर्न एक्सेप्ट करेगी या फिर नहीं करेगी। नहीं तो अगर एक्सेप्ट नहीं करेगी, क्योंकि रियल मैड्रिड ने कैप लगा रखी है कि हम 50 से ज़्यादा नहीं देंगे, हम 45 से ज़्यादा नहीं देंगे, ऐसे में यहाँ पर 2025 में as a free agent Real Madrid Alphonso Davies को उठा के ले आएगी। अल्फोंसो डेविस तेईस साल का core, one of the best left back आप कह सकते हो अटैकिंग में, और भाई बायर्न को छोड़ के जा रहा है, ये बहुत बड़ी बात है। खैर इसी के साथ बात करें यहाँ पर जाबी अलोंसो की, तो भाई जाबी अलोंसो ने इसको खुद ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि उन्होंने बायर लेवरकूजन के साथ बात करके कंफर्म है कि यहाँ पर वो लेवरकूजन के साथ ही रहेंगे, एंड it make sense. देखो लेवरकूजन को छोड़ना बायर्न के लिए कोई सेंस नहीं बनाता, ठीक है, क्योंकि बायर्न तो कर ही रही है, बायर्न तो डोमिनेट कर ही लेगी, लेकिन लेवरकूजन ने जिस तरीके से मोनोपोली तोड़ी है बायर्न की, अगर वो इसको एक दो साल तक कर सकते हैं तो बुंदेसलीगा के लेवल बढ़ जाएगा। और ऐसे में यहाँ पर भाई चैंपियंस लीग खेले लेवरकूजन के साथ, कप कॉम्पिटिशन खेले और बेटर करे, क्योंकि लेवरकूजन के भी कोई इतने बड़े स्टार प्लेयर्स इस समर जाने नहीं वाले। लेकिन इसके साथ झटका लगा यहाँ पर Liverpool को भी। अब देखो Liverpool यहाँ पर प्लान ए ही मान के चल रही थी कि जाबी अलोंसो को ही लेके आना है। ऐसे में यहाँ पर जब जाबी अलोंसो ने मना कर दिया तो Liverpool तो थोड़ा हक्का बक्का रह गई। रॉबर्टो डिजर्बी है यहाँ पर, एक दो मैनेजर्स और है, लेकिन इस समय जो सबसे ऊपर है वो है स्पोर्टिंग का अमोरिम। देखो अमोरिम के अगर आप डोमेस्टिकली स्टैट्स की बात करोगे एब्सोल्युटली बहुत बढ़िया है, लेकिन अमोरिम में एक दिक्कत है और वो ये है कि ही इज इनएक्सपीरियंस्ड. और सबसे बड़ी बात है कि Liverpool में वो भी यर्गन क्लॉप के पोस्ट एरा में कोई भी मैनेजर आएगा उसको एक्सपीरियंस संभालना और यहाँ पर उस प्रेशर को सोक करना आना चाहिए। अब इसका मतलब ये नहीं है कि वो सक्सेसफुल हो नहीं सकता, लेकिन ये एक ऐसी चीज है जिसको आप इग्नोर भी नहीं कर सकते। दूसरी चीज ये है कि वो बैक थ्री को हमेशा ही खिलाता है, चाहे वो ब्रागा की बात करें, चाहे वो यहाँ पर आप स्पोर्टिंग की बात करो, और Liverpool का ये स्क्वाड सेटअप बैक थ्री के लिए बना नहीं है। लेकिन अभी के तौर पे तो आप कह सकते हो कि Liverpool यहाँ पर अमोरिम पे ही लॉक इन करती हुई दिख रही है। हाँ, आने वाले टाइम में चीजें चेंज हो सकती है।